Hello student, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. This is environmental study of class 3rd and today I am going to teach you lesson 4. Lesson 4 is healthy eating. आज के इस लेसन में हम Healthy Eating के बारे में बात करेंगे। भोजन कितने प्रकार का होता है, हम कैसे कैसे भोजन करते हैं, कच्चा भोजन खाते हैं, पका हुआ भोजन खाते हैं। इसके अलावा हम जो बच्चे होते हैं वो कैसा भोजन करते हैं और उनकी क्या-क्या आदतें होती हैं और हमारी खाने की क्या-क्या आदतें होनी चाहिए। आज के इस लेसन में हम ये सारी बातें पढ़ेंगे। Let's begin the lesson. Some food items may be eaten raw. कुछ भोजन ऐसे होते हैं जिनको कच्चा खाया जाता है। रॉ मीन्स होता है कच्चा। We eat fresh fruit and vegetable in raw form. हम जो ताज़े फल होते हैं और सब्जियां होती हैं उनको कच्चा खाते हैं। Eating raw food is good for health. और इस तरीके के जो कच्चे फल हो मतलब फल होते हैं, कच्चे भोजन जो हम करते हैं, चाहे वो फल है चाहे वो सब्जी है, वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। It is rich in vitamins and minerals. और इस तरीके के जो भोजन होते हैं उनमें विटामिन और मिनरल की मात्रा बहुत अधिक होती है। Raw fibrous food like carrot, radish, turnip etcetera is good for teeth. और जो रेशेदार भोजन होते हैं जैसे कैरेट है, रेडिश है और टर्निप है, वो हमारे दांतों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। We should always wash raw food well to remove any germs और डस्ट। हमें हमेशा जो कच्चे फल होते हैं उनको अच्छी तरीके से धोना चाहिए, उनकी, उनके ऊपर जो जर्म्स होते हैं और डस्ट को साफ़ करने के लिए, हटाने के लिए। Some foods like pulses, rice etcetera can not be eaten raw. और कुछ फूड ऐसे होते हैं जिनको हम कच्चा नहीं खा सकते, जैसे दाल है और राइस है, हम इनको कच्चा नहीं खा सकते, इनको हम पका कर ही खाते हैं। So it is important to cook this food item. तो जिनको हम कच्चा नहीं खाते हैं उन्हें हमें पकाकर खाना ज़रूरी होता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। Cooking food kills the germs in the food and make, makes it soft, tasty and digestible. जब हम भोजन को पकाकर खाते हैं, मतलब जो पका हुआ भोजन होता है, जब हम पकाकर खाते हैं भोजन को, तो उसके अंदर जो जर्म्स होते हैं वो मर जाते हैं और इसके अलावा जो खाना होता है वो बहुत हल्का हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, टेस्टी हो जाता है और डाइजेस्टेबल, जिसको आसानी से पचाया जा सके, इस तरीके से वो खाना बन जाता है। Both the food raw and cooked are important for us. दोनों ही तरीके के भोजन, चाहे वो कच्चा भोजन है चाहे वो पका हुआ भोजन है, हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं।
Write two food items that are eaten only when cooked. यहाँ पर दो ऐसे भोजन के नाम लिखने हैं जिनको हम केवल पकाकर ही खाते हैं। Next question, write two food items that are eaten without cooking. और इसके अलावा यहाँ पर दो ऐसे फूड आइटम के नाम लिखने हैं जिन्हें हम केवल कच्चा ही खाते हैं। Write two food items that are eaten both and, uh, both raw and cooked. और यहाँ पर दो भोजन ऐसे लिखने हैं, फूड आइटम्स के नाम ऐसे लिखने हैं जिनको हम कच्चा और पका हुआ दोनों ही तरीके से खा सकते हैं। Eating habits of family members. अब हम बात करेंगे फैमिली मेम्बर्स की Eating हैबिट्स के बारे में। Eating habits of different members of family differ according to their age, gender and physically habit. Family में अलग-अलग मेंबर्स की अलग-अलग आदतें होती हैं, उनकी एज के अनुसार, उनकी जेंडर के अनुसार, उनकी फिजिकल हैबिट्स के अनुसार सभी जो अलग-अलग मेंबर हैं उनकी खाने की आदतें भी अलग-अलग होती हैं। Babies in the family depends on milk, depend on milk and soft food which are easy to eat and digest. जो छोटे बच्चे होते हैं फैमिली में वो दूध या फिर हल्के खाने पर ही निर्भर होते हैं। वो केवल या तो हल्का खाना खाते हैं या फिर दूध पीते हैं, क्योंकि जो दूध होता है या हल्का खाना होता है वो आसानी से खाया जा सकता है और आसानी से पच भी जाता है। Can you name a food product for a baby from the market? क्या आप एक ऐसे फूड प्रोडक्ट का नाम बता सकते हैं जो मार्केट में मिलता है और केवल बच्चों के लिए ही होता है? Growing childrens eat more proteins for their growth and body building. जो बढ़ते हुए बच्चे होते हैं वो ज़्यादा प्रोटीन लेते हैं अपनी ग्रोथ के लिए और बॉडी बिल्डिंग के लिए। Since children play a lot and do a lot of physical exercise, they need food more often than older people. क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा खेलते हैं और बहुत सारी फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, इसीलिए जो बच्चे होते हैं वो बड़ों की तुलना में कई बार खाना खाते हैं। Growing up people who do leisure, uh, physical activities should avoid oily food. विकसित व्यक्ति जो कि कम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, उनको ऑयली खाना नहीं खाना चाहिए। ऑयली फूड जो होता है उनको अवॉइड करना चाहिए।
Old people who do not have teeth and do lesser physical activities should eat less than younger and active people. बूढ़े व्यक्ति, वृद्ध व्यक्ति जिनके दांत नहीं होते हैं और इसके अलावा जो कम फिजिकल एक्टिविटीज़ करते हैं, उनको बड़े व्यक्ति मतलब बड़े लोगों या फिर एक्टिव पीपल्स, यंगर, यंगर होता है एक तरीके से हम छोटा, एक बड़े बूढ़े हो गए हैं ओल्ड तो वृद्ध, और यंगर जो होते हैं जवान, उनकी तुलना में या फिर जो एक्टिव लोग होते हैं उनकी तुलना में उनको कम खाना खाना चाहिए। When do you take, when do you take your breakfast? आप अपना ब्रेकफास्ट कब करते हैं? When do you like to take in lunch? आपको लंच में क्या खाना पसंद है? इन क्वेश्चन के आंसर आपको खुद से लिखने हैं। When do you take your dinner? और आप अपना डिनर कब करते हैं? It is very important to eat all kind of food, food in proper quantities. हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है हर तरीके का खाना खाना और सही मात्रा में खाना। गुड फूड हैबिट्स, अच्छी खाने की आदतें। It is important to remember some rules about healthy eating. हमें कुछ रूल्स को याद रखना चाहिए, Healthy Eating के कुछ रूल्स को हमें याद रखना चाहिए। क्या क्या रूल है वो? We should eat fresh and clean food. हमें हमेशा फ्रेश फूड मतलब ताज़ा भोजन और क्लीन साफ भोजन ही करना चाहिए। Eating stale food can make us sick. और जो बासी भोजन होता है, ठीक है, उसको अगर हम खा लेते हैं तो हम बीमार हो सकते हैं। तो जो स्टेल फूड होता है उस वो हमें बीमार बना सकता है। We should eat vegetable and fruits that are in season. और हमें जो सीज़न की जो फ्रूट या फिर सब्जियां होती हैं उनको खाना चाहिए। We should cut fruits only when we are ready to eat them. और हमें फलों को तभी काटना चाहिए जब हम उन्हें खाने के लिए तैयार हों। We should cut vegetable only after washing them. हमें सब्जियों को तभी काटना चाहिए जब हम उनको धो लें, मतलब धोने से, काटने से पहले हमें उनको धो लेना चाहिए। We should wash vegetable and fruit thoroughly before eating them. और हमें सब्जियों को या फिर फलों को खाने से पहले सही तरीके से धो लेना चाहिए। Do not eat food from a vendor on the road side. और इसके अलावा जो सड़क के किनारे खाना बेचने वाले होते हैं, जो खाने की चीज़ें सड़क के किनारे बेचते हैं, हमें उनसे भी खाना नहीं लेकर के खाना चाहिए। We should chew food, chew our food well. और हमें अपने खाने को ठीक तरीके से चबा करके खाना चाहिए। We should take only as much food On our plate as we can eat. और हमें अपनी प्लेट में केवल उतना ही भोजन लेना चाहिए जितना हम उस जितना हम खा सकें, उससे ज़्यादा हमें लेना नहीं चाहिए। We should not eat too many toffees, chocolates and chips. और हमें बहुत ज़्यादा टॉफ़ी, चॉकलेट और चिप्स भी नहीं खानी चाहिए। We should keep the places where food is cooked and eaten neat and clean. हमें उन जगहों को जहाँ पर हम खाना बनाते हैं यहाँ पर या फिर हम जहाँ पर खाना खाते हैं, हमें उनको साफ़ रखना चाहिए, उनका ध्यान रखना चाहिए। We should eat with clean hands. और हमें हमेशा खाना साफ़ हाथों से ही खाना चाहिए, हाथों को अच्छी तरीके से धो करके हमको खाना खाना चाहिए। Avoid eating food that is sold in the open. और इसके अलावा जो खाना खुले में, मतलब एक तरीके जैसे ओपन दिखाया हुआ है, तो हमें इस तरीके का खाना नहीं खाना चाहिए, इस तरीके के खाने को हमें अवॉइड करना चाहिए। Always always eat healthy food. और हमें हमेशा हेल्दी फूड ही खाना चाहिए। ये था क्लास थर्ड EVS का Lesson 4. वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.